इस बार हम जल्दी से इंबोक्सिंग करने वाला हूं है विकोज यार ओल्ड़ी में टाइम काफी लेग चुका हूं तो मैं आपको जो फोन में बोक्स में मिलता है वो तो आपको पता ही होगा चार्ज, USB, DATA, Cable अच्छ, iPhone 11 1, iPhone 11, Apple and earphone मिलता है सब आपको पता ही है यह नहीं पता तो पूराने वीडियो बें देख लिए सेम है मगर सिर्फ मैं यह कहूंगा कि इस बर जो इंप्रोव उन्हों ने किया है वो आपको बता रहता है फोन में क्या कै इस बर जो iPhone XR में उन्होंने इंप्रूफ किया है और मैं इसको camera quality भी दिखाने वाला हूं सब कुछ इस वीडियो में आपको दिखाने वाला तो चलिए यार मेरे चैर को जल्दी subscribe कर लीजिए because iPhone XR के बाद मैं iPhone XS Max भी बनाने वाला हूं जल्दी में चैर को subscribe करिए और हां तो मैं इसके pros और कौन्स के बाद में आपको पहले बता रहे हूं जो मुझे लग रहा है कि iPhone XR में इस बर क्या इंप्रूफ किया गया मैं आपको बता तो slightly अगर मैंने देखा है तो मुझे सबसे much better camera लगा है इस बर जो camera इन्होंने बहुत अच्छा इंप्रूफ किया है सबसे मेरे को actually brightness, sharpness, contrast इस बहुत ही अच्छे आइफोन XR से much कहीं better अगर मैं ये भी कहीं आप देख से हो कि iPhone X है उसमें dual camera मगर इसका single camera उसमें much better है contrast और sharpness के matter में हाँ उसमें tally lens अगर हमें जो original में tally lens मिलता, wide lens मिलता है और जो iPhone XR में ऐसा नहीं मिलता तो मगर इसमें जो copy में मैं आपको कहता हूँ KK की copy आप देख सकते हो KK की copy है ये तो much better than इन्होंने अपनी brightness और sharpness और थोड़ सी pixel density अच्छी कर दिया ताकि हम और अच्छी फोटो ले पाएं selfie video मतलब बहुत अच्छी मैं आपको पूरा बताना है मतलब ये बता रहा हूँ कि बहुत ही अच्छी नहीं ने बढ़ा दिये है बहुत अच्छा लगा है मुझे और much better than एक चीज़ जो मैं आपको बताता हूँ कि इसमें जो मुझे टेच का लगा है कहीना कई मुझे थोड़ा थोड़ा बीच में हैंग हुए मेरा तो यह मेरे को कोपी में इस बार कम ही लगी है मगर आईफोन थैनार में इसमें 2-3 खौपियां और भी आती है जो यहीं ही इस उपर का वर्जन होता है जो थोड़ा थोड़ा सा एक्सपैंसि इसके साथ मैं बैट के गेम वेम खेली जो कराया आपको बतातो हुए और गेम मैंने बाइब से पोलता है कि कDieश्मोटोयो होता है सिर्फ नोर्मल गेम है एवन मैंने पर्सनली यूज करा इसको और मैं सीरिसले आपको बता दूँगा कितनी बड़ी गेम्स आप सोच लिए तो माइंड में कि यह होगा यह होगा बाई और यह जो मैं इसको अगर इसमें जो रैम है तीन जीबी की है और जो मेरा यह है यह है 256 GB का मेरे को मिला यह तो इसमें मगर सबसे महुत बात यह है कि मैं यह निए बताऊंगी 256 124 GB कोई भी हो कोपी में कोई मैं करता उसमें अगर आपको एक सो अठाइस है तो उसमें आपको सिर्फ 30 या 35 चालिज जीबी ही मिलती है रियल में मतलब मैंने आपको पहले कि आदे से आदा सोच के इमेजिन करके वैडिये विकोर एक प्राइज देखे एक ओरिजिनल का प्राइज बहुत हाईयर है और एक कोपी का प्राइज बहुत कम होता है उसमें क्या मिलेगा अगर मैं पेंडराइब भी लेता हूं मार्किट में से 16 GB की तो वह भी हमें 400 500 की म रावर हमें मिलती है इसमें RAM और फोन मेरे काफी ज्यादा मैंने जो टेश के वारे मताया हैंग हो रहा था और बीच-बीच में जो मैंने चोटी मोटी गेम्स खेली थी कुछ तो मैंने उसको मेरे को भी डिलीट करना पड़ा काफी ज्यादा हैंग होने लग जया था बीच म मेरे यह experience इस बार मेरा अच्छा रहा कि हाँ इसमें मेरे को एक और बैयात मैं आपको बताया था इस बार बैटरी जो बैक अप है काफी अच्छा दिया गया है और इवन जो वाला इसके साथ जो हमें charger मिलता वो भी बहुत अच्छा कहीं बार मैं आइफोन 10 में अगर लोगों कि खराब हो गया कोपी है खराब एवन मैंने तो इतनी अच्छे तरह फोन रखा भी नहीं था मैंने कहीं बिल्कुल टेबल में नीचे रख देता कभी ऐसे मगर उसके बाब जुदी मेरा फोन बिल्कुल प्रोलम नहीं करा आप सब देख सकते हो तो यह आईफोन 10R मेरे सब बहुत ही बड़िया रहा है मेरा और सबसे मुझार घर देन यह जो एक तो बैटरी मेरे को सबसे अच्छे लगी और इसमें इस बार वाइरलास की भी अपडेट मेरे को दिखाया है कि वाइरलास अपडेट भी आई है जो बायर्लेस चाहर्जर का हा मगर में इसको जालत चे एक original और कोपी बहुत फ़रक होता है यार कहीं ये कुछ भी हो गया कल को कुछ sorry blast हो गया कुछ भी हो गया explosive हो गया तो यार वो बहुत बड़ा risk होता है इसलिए मैं risk नहीं लेना चाहता हूं मैं यही कहूंगा कि अगर आप इसको अगर चार्ज भी कर रहे हो तो इसी के चार्जे से चार्ज करो कहीं लोग कहते है कि भाई आईफोन के original चार्जे से हम चार्ज कर सकते हो और मैं कहें भी ज़ता हूं आप कर लीजिए हो भी जाता है बिल्कुल सही में seriously हो जाता है मगर the most problem is there एक copy और original में जो hardware है वो real में बहुत ज़्यादा different होता है तो कहीं कुछ भी हो जाता है वो आपका risk में तो मगर मैं मैंने seriously मैं कहने वाला हूं इस वीडियो के थुरू कि अगर आप यह phone लेते हो कोपी तो please original charger से मतलब ज्यादा मतलब यह नहीं की original charger से आपको अच्छा लग रहा है कि यह जल्दी च्छ हो रहा है बहुत फड़ा फड़ कहीं लोग और चार्ज जल्दी चार्ज हो रहा है तो लगा देते यार ऐसा नहीं आर अपना टैम मत करो यह यार बहुत even मतलब time तो sorry अपने time बचाने की चक्कर में आप सब अपने को मतलब कुछ हो ना जाएं आपको मैं seriously कह रहा हूँ डेली यूज़ करने पर ये explosive कुछ ना हो जाएं मैं आपसे बार बर यही कहा हूँगा और चलिए मैं इसके और आपको बताता हूँ तो जो मुझे मिली है जो मैंने बताया कि wireless charger की इसके एक update है जो मैंने देखी है मगर इस बार भी इनोंने जो mostly जो पिछली बार मैंने आपको दिखाया था मेरी वीडियो में कि इनमें दो store हमें मिलते है एक apple store होता है और एक android इसमें भी दोनों हमें मिलते है बाकि ऐसा कुछ भी नया नहीं है बस इसकी display को थोड़ा इंप्रूब किया गया है जो iphone 10R से अच्छे मुझे को display लगी है इसकी कि इसमें जो display काफी अच्छा इंप्रूब किया गया है तो जो मैं आपको display के बार में आप देंगे मतलब तो इसकी जो display बहुत अच्छी बिल्ट करी गई है और जो इस बार अगर original में आपने देखा OLED display है with liquid display भी एक आई है iPhone 10R में मगर इसकी display और iPhone 10R जो copy की display वो दोनों ही same है कुछ ज़्यादा चेंज नहीं किया गया विकॉस copy में ऐसा कुछ नहीं है कहीं लोग सोचते है डिस्प्ले मुच बैटर हो गया iPhone तो copy में ऐसा कुछ नहीं है सेम होई है जो iPhone 10R में और कुछ नया चीज नहीं है कि मैं आपको इसमें केके में 2-3 वर्जन आते है और प्रीमियम वर्जन भी आता है अच्छा वर्जन जिसमें हमें कैमरे में और भी अच्छा मुरू मिलता है और भी विकॉस अगर मैं इसको आपको मैं वह भी दिखा दूँगा अगर आप चाहते हो देखना iPhone 10R का प्रीमियम वर्जन तो प्ली आपको ताकि यह ना हो कई शक करते या नहीं है रोल तो जूट डाल रहा कुछ नहीं तो मैं वहाँ पर शूट करने वाला हूँ आप मेरी मीटप में आई और देखे मैं वहाँ पर iPhone 10R से और सबसे बड़ी बात है यह वहाँ पर बहुत कुछ giveaway होने वाला है मैं बहुत अच यह होता है कि यार गलत को सही सही को गलत हो सकता है मगर एक experience के साथ मैं बता हूँ इसे copy नोट है original क्योंकि original में मुझे पता है कि much better than ही होगा उसमें मगर जैसे मैंने इसमें बताया कि इसमें test थोड़ा problem create कर रहा है because मुझे लग रहा है जो मैंने काफी ट्राइ किया मतलब मैंने देखा इवन मुझे बार बर on off करना पड़ा test में मुझे problem लगी कि hang भी हुआ मगर एक time तक था मगर मुझे बाद में मुझे जब समाझ आ गया phone कैसे तो मैंने इसमें कुछ applications थी कुछ हटाई क्योंकि मैंने काफी ज़्यादा भर दिया था तो उसके कारण ये hang हो रहा था तो मेरी एक एक चीज आप notice करिये कि मैं उसको बताना चाहता हूं कि यार मैं यह नहीं कि धोका कर गया नहीं यार ऐसा कुछ नहीं है तो मैं बस यही कहना चाहता था कि मैंने अपने इस phone को two months तक इस iPhone XR को use कि और आपके साथ पूरा honest opinion बताया है कि अगर आप इसमें ज्या 500 MB सोच लेते हैं तो भूल जाएए अगर 50 MB तक की गेम है तो आम शूर आवो चल जाएगी मगर 100 से उपर की होती है तो मुश्किल हो जाती है मैंने यह पूरा मैंने अपने चला के देखा तो इस बार मैंने आपके सब बिलकुल honest हो रहा है और आम शूर यार वीडियो होने वाला है music होने वाला तो वहां पर बहुत कुछ होने वाला तो यह मिलते हैं कनाड़ प्लेस में ग्राफिटी बॉल्ट ब्लोक ए में तो सियो गाइस अबी हो रहे है इवनिंग और बजरे है घड़ी में थाड़े पांच बजरे है अभी तो यहां मैं आईपोन टैनर लेकर आया हूं देखिए उपर छत पे हो तो मैं इससे फोटोग्राफी करने वाला हूं आईफोन टैनर से और आपको दिखाने वाला हूं कि इवनिंग में फोटोग्राफिक कैसे होने वाली और वीडियो में बनाऊंगा मगर मैं अपनी मीटप में डालने वाले हैं जो वीडियो में बनाऊंगा उसी दिन ही बनाऊंगा मीटप में तो फिलाल तो मैं इसके उपर आप देख लिए शाम हो रही है पीछ पूरी तो अभी साड़े यहां जो लेंस है मैं फोन से आइफॉन टैनर से खीच के आपको दिखाने वाला हूं कि केके की इस बार की जो क्वालिटी हमें क्या इंप्रूव्ड हुई है क्या मिलने वाली है तो मैं आपको जल्दी से खीचता हूं बहुत कम लाइट बच्छी है मगर आइम शौर की पो प्रड़ जो मैं खीचने वाला हूं तो लेट चेक आउट कि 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 झाल झाल झाल